हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि एक saptah me kitna din hote hai, ek mahina me kitna din hote hai, ek sal me kitna din hote hai, इन सभी के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, ek saptah me kitna din hote hai? तो देखिए, ek saptah me kitna din hote hai, तो एक saptah में होता है सात दिन। एक saptah में कितना दिन होता है? सात दिन। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, एक महीने में कितने दिन होते हैं? तो बताइए, एक mahina me kitna din hote hai? एक mahina में होता है तीस दिन। देखिए, एक mahina में तीस और इकतीस ज़्यादा होता है और अट्ठाईस उनतीस ये कभी-कभी आ जाता है। लीप year में उनतीस हो जाता है, नहीं तो अट्ठाईस, तो ज़्यादातर तीस माना जाता है एक mahina में तीस दिन। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, एक महीने में कितना saptah होता है? तो देखिए, एक mahina में होता है टोटल चार saptah, एक mahina में चार saptah. इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, एक vars me kitne din hote hain? एक vars यानी कि एक साल, तो एक साल में होता है तीन सौ पैंसठ दिन। तीन सौ पैंसठ दिन होता है एक साल में। अगर लीप year आ जाता है तो उसमें हो जाता है तीन सौ छियासठ। इसके बाद पांचवा है, एक vars me kitne महीने होते हैं? एक vars में कितना mahina होता है? तो एक vars में होता है टोटल बारह mahina, ट्वेल्व मंथ। एक vars में, एक साल में बारह mahina. इसके बाद छठा है, ek dashak me kitne varsh होते हैं? तो देखिए, ek dashak में होता है टोटल दस वर्ष। दशक यानी कि दस, एक dashak में दस वर्ष। तो देखिए, यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe जरूर करें।